हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आपका स्वागत है Sansthanam by Gaurav sir YouTube channel पर। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आर ओ ए आर ओ की अंतिम तिथि, जो आवेदन करने की अंतिम तिथि जो 9 नवंबर थी, उसे बढ़ाकर 24 नवंबर कर दिया गया है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स का otr नहीं फिल हो रहा था। otr फिल करते थे तो लास्ट में एरर आ जाता था। अगर कितनी बार ऐसा होता था कि otr फिल हो गया लेकिन स्टेटस पेंडिंग आ रहा था। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताने वाला हूं सिग्नेचर अपलोडिंग में, सबसे पहले आए जानते हैं वो UPPSC जो आयोग ने अपनी विज्ञप्ति दी है जिसमें ये बताया है कि इसकी तारीख 24 नवंबर कर दी गई है। आइए वो विज्ञप्ति देखते हैं। सबसे पहले देखिए, देखिए नौ दस, नौ दस के सापेक्ष samiksha adhikari, sahayak samiksha adhikari की जो परीक्षा 2023, देखिए इसमें यह भी लिखा है कि तकनीकी कारणों के दृष्टिगत अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए उक्त पदों पर आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। सभी को पता है कि सरकारी वेबसाइट है, तीन सर्वर बनाए हैं अभी भी। आप देखोगे जब UPPSC की साइट खोलोगे आप तो उस पर आप देखोगे तीन server 1, server 2, server 3 बनाए गए हैं। इस हद तक हालत खराब है UPPSC की साइट की, कहीं पर भी रुक जाती है। और कितनी बार तो ऐसा होता है कि सिग्नेचर अपलोड किया वहां पे रुक गई, फोटो अपलोड किया वहां पे रुक गई। तो ये कितनी बार डॉक्यूमेंटेशन में बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है, जहां पे N not allowed, not allowed लिखा हुआ है, वहां पे बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है कि ये करना है या नहीं करना है। देखिए, लेकिन इन सब को ध्यान में रखते हुए फिर भी आयोग ने अपनी अंतिम तिथि जो 9 नवंबर थी अंतिम तिथि, उसे बढ़ाकर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर कर दिया गया, यानी कि फ्राइडे के दिन तक, फ्राइडे, फ्राइडे के दिन तक कर दिया गया। और इन सबको ध्यान में रखते हुए जिन स्टूडेंट्स ने अब तक अपना otr नहीं किया है वे जल्दी से जल्दी अब धैर्य के साथ और बहुत ही समझदारी के साथ अपना otr फिल करें, उसमें कोई गलती ना करे। मैं आपको अब सिग्नेचर अपलोडिंग का बताने वाला हूं। देखिए, सिग्नेचर अपलोडिंग में जब आप otr करते हो तो उसमें कहीं भी स्टार्टिंग में देवनागरी लिपि में नहीं लिखा हुआ है कि देवनागरी लिपि में अपना नाम लिखिए, देवनागरी लिपि में अपना नाम लिखिए, कहीं नहीं लिखा हुआ है। तो इस जनरली स्टूडेंट क्या कर रहे हैं कि अपना सिग्नेचर करते हैं, क्योंकि वहां पे सिग्नेचर का ऑप्शन दिया है, सिर्फ सिग्नेचर करते हैं और अपलोड कर देते हैं। लास्ट में जब जाते हैं तो वहां पे लिखा आता है कि नीचे नाम देवनागरी लिपि में, देवनागरी लिपि में नाम, ठीक है ना, फिर ऊपर सिग्नेचर। जब लास्ट में जाते हैं तब ये हिंदी में, ठीक है ना, तो तब ये प्रॉब्लम आती है। लास्ट में जाके पता चलता है कि नीचे तो नाम लिखना था और ऊपर सिग्नेचर करना था। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है, स्टार्टिंग से ही अपना एक फोटो खी, एक फोटो बना लीजिए, फोटो फ्रेम बना लीजिए सिग्नेचर अपलोड का, नीचे नाम हिंदी में, फिर उसके ऊपर सिग्नेचर, स्टार्टिंग से ही ये कर लीजिए, ठीक है ना। इस बात का विशेष ध्यान रखना है। और दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि उसमें दिया गया बहत्तर घंटे पहले, आपको 24 तारीख लास्ट डेट दी है, कभी आप 24 तारीख तक लटके रहें। otr के लिए तीन दिन दिए जो कि आयोग ने दिए, लेकिन जिस तरह मैं आपको बता दूं UPPSC की वेबसाइट की हालत है, आप अभी से अपना स्टार्ट के तीन दिन का टाइम मत ले, आप कम से कम पाँच दिन का टाइम ले। उससे पहले ही आपको कम से कम 19 तारीख तक, उन्नीस, उन्नीस तक, उन्नीस तक अपना otr कर ले, otr कर ले। एक बार otr हो गया, फिर samiksha adhikari का फॉर्म इजीली आप भर लोगे, उसमें सिर्फ कुछ नहीं करना है, फिर आपको सिर्फ अपलोडिंग करनी होती है, कुछ भी नहीं, उसमें otr नंबर डालना है, फिर आपका फॉर्म भर जाएगा। तो इन बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। धन्यवाद।